Hello everyone, welcome to my channel. Kalki Avatar के द्वारा आस्था और भक्ति की टेस्टिंग टाइम आज के युग में चल रही है, किस प्रकार और क्यों, यही आज मेरे वीडियो का टॉपिक है। आज हर कोई ईश्वर से जुड़ना चाहता है, भले अपने स्वार्थ के लिए हो या निजी कारणों के लिए हो या फिर लालच की वजह से या फिर डर की वजह से, क्योंकि कलयुग में डर वो शब्द है जिसका आज हर कोई सामना कर रहा है, क्योंकि प्राकृतिक आपदाओं का ये युग ऑल ऑफ सडन कहाँ से क्या, कौन सी विपत्ति किसके जीवन में एंटर कर जा रही है, इसका पता किसी को नहीं चल पा रहा है। आज क्या हर कोई सच्चा भक्त है? जिस प्रकार की भक्त प्रहलाद थे, जिस प्रकार माता शबरी थी, जिस प्रकार मीराबाई थी, या जिस प्रकार द्रौपदी ने कृष्ण को पुकारा था, क्या इनकी तरह या रामकृष्ण परमहंस या स्वामी विवेकानंद, राजा हरिश्चंद्र, क्या इन लोगों की तरह आज के युग में आज इस धरती पर सच्ची भक्ति करने वाले इंसान कितने बचे हैं, जरा सोचिए। आज Kalki Avatar इस धरा पर हैं, लेकिन फिर भी लोगों को उनकी एनर्जी नहीं फील हो पा रही है। कारण क्या है? कारण यही है कि सबसे पहले Kalki Avatar ऐसे ही किसी को कुछ भी नहीं देने वाले, क्योंकि उनकी लिस्ट में फ्री शब्द है ही नहीं। यदि हम कुछ देंगे तो हमें कुछ मिलेगा, यही प्रकृति का उसूल है। जैसे पेड़ से हमें यदि फल और फूल चाहिए तो सबसे पहले बीज बोना पड़ता है, पानी देना पड़ता है, उसकी निगरानी करनी पड़ती है, तब बड़ा होकर वो पौधा, वो पेड़ हमें फल और फूल या ताज़ी हवा देता है। लेकिन इसके पहले हमें मेहनत करनी पड़ती है और परीक्षा के दौर से आज भी भक्तगण गुजरना चाहें या ना चाहें, लेकिन उन्हें गुजरना पड़ेगा। भक्त का अर्थ क्या है? क्या आपने लाखों का चढ़ावा मंदिर में जाकर चढ़ा दिया? किसी ने अपने आप को बहुत बड़ा भक्त दिखलाने के लिए अपने पैसों के बलबूते पर सोने का मुकुट मंदिर में जाकर चढ़ा दिया। किसी गरीब के पास तो इतने पैसे होते नहीं कि वो सोने का मुकुट चढ़ाए, तो क्या गरीब सच्चा भक्त नहीं हो सकता? सिर्फ अमीर ही सच्चे भक्त हो सकते हैं? बिल्कुल नहीं। भक्ति और आस्था, ये दो शब्द ऐसे हैं जो पैसे रुपए या पद प्रतिष्ठा से कहीं अलग हैं। ईश्वर को न पैसों से मतलब है, ना आपके शारीरिक ताकत से, ना पावर पोजीशन से, बल्कि Kalki Avatar को ऐसे सच्चे इंसान की तलाश है जिसे वो सतयुग की ओर ले जा सके, क्योंकि सतयुग में वही आत्माएं प्रवेश करेंगी जो आत्मनिर्भर हो, जो आत्मचेतना से भरी हुई हो और जिनमें किसी प्रकार का स्वार्थ या लालच न हो। तो आज के जीवन में ऐसे भक्त मिलना, हर कोई भक्ति का ढोंग रच लेता है, लेकिन हमारे जीवन में जब तकलीफें आती हैं तब हम उतने ही दूर हो जाते हैं ईश्वर से, शिकायत करने लगते हैं। लेकिन सबसे पहले ईश्वर की परीक्षा से हमें गुजरना पड़ता है। हर कोई ये दावा करता है कि वही सबसे बड़ा भक्त है, लेकिन जितने नाम मैंने लिए, ज़रा सोचिए उन्होंने कौन-कौन सी परीक्षा पास की और तब जाके ईश्वर का आशीर्वाद उन्हें मिला। रामकृष्ण परमहंस, जिन्होंने अपनी पत्नी में ही देवी का स्वरूप देख लिया, भले उन्होंने शादी की लेकिन उनका कोई भी न बच्चा रहा, ना ही उन्होंने शादीशुदा जिंदगी उस तरह की व्यतीत की जिस तरह लोग करते हैं, बल्कि एकदम सीधे साधे ढंग से और आध्यात्मिक रूप से उन्होंने अपना वैवाहिक जीवन बिताया। राजा हरिश्चंद्र, जिन्होंने दान के लिए अपना सब कुछ न्यौछावर कर दिया और अंत में उन्हें इतनी कठोर परीक्षा से गुजरना पड़ा जो कोई नहीं दे सकता। अपने पुत्र को जलाने के लिए भी उन्होंने अपनी पत्नी से मांग लिया था पैसा, क्योंकि बिना कुछ लिए शमशान भूमि में जब वो काम कर रहे हैं तो वो अपने पुत्र, उनके पुत्र जिनकी मृत्यु हो गई थी, वो जलाने के लिए उन्होंने अपनी पत्नी से मांगा कि कुछ भी दो हे देवी, वरना मैं इस व्यक्ति को जलाने नहीं दूंगा। तो अपने कर्तव्य पथ पर और अपने सत्य की परीक्षा जो ईश्वर के द्वारा ली गई कि ये कितने सत्यवादी हरिश्चंद्र हैं, सत्य के रास्ते पर कैसे चलते हैं, उन्हें डगमगाने की बहुत कोशिश की ईश्वर ने, लेकिन वो डगमगाए नहीं। और तब ईश्वर की परीक्षा में जब वो सफल हुए, तब ईश्वर ने उन पर फूलों की वर्षा की। सुदामा जो श्री कृष्ण के बहुत अंतरंग मित्र थे, क्या सब कुछ बड़ी आसानी से सुदामा को श्री कृष्ण ने दिया? नहीं, बिल्कुल नहीं। क्या प्रहलाद की एक पुकार सुनकर विष्णु भगवान नरसिंह अवतार के रूप में तुरंत दौड़े आए? बिल्कुल नहीं। द्रौपदी के चीर हरण पर द्रौपदी ने पुकारा, लेकिन क्या श्री कृष्ण तुरंत आ गए उनकी मदद करने के लिए? बिल्कुल नहीं। तो आज के युग में भी कौन सच्चा भक्त है, उसकी आस्था कैसी है, क्या वो बिना स्वार्थ और लालच के ईश्वर की भक्ति करना जानता है या उसकी आस्था डगमगा जाती है, उसकी भक्ति पर आँच आ जाएगी स्वार्थ की और लालच की। आज का समय Kalki Avatar का examination time for devotees is going on, और इसी में से उन्हें छंटनी करनी है ऐसे लोगों की जो वास्तव में सतयुग में जाने के लिए सही इंसान है या यूं कहिए सही आत्माएं होंगी। नॉट नेसेसरी कि आप ईश्वर की भक्ति करें, लेकिन क्या आप सच्चे इंसान हैं? क्या आप नेक कर्म कर रहे हैं? क्या ईश्वर के प्रति थोड़ा सा भी आपके मन में कहीं ना कहीं जगह है? क्या आप मानते हैं कि ईश्वर ही सब कुछ आज दुनिया में चला रहे हैं? अगर ऐसी भावना किसी के मन में नहीं होगी तो सोचिए ज़रा कि किस प्रकार से वो Kalki Avatar से जुड़ पाएगा। और जो Kalki Avatar से नहीं जुड़ पाएगा, भले ही वो बहुत अच्छा इंसान हो, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो ईश्वर के प्रति कभी भी अपनी आस्था प्रकट ना करे, या प्रकट ना भी करे तो उसके दिल में कहीं ना कहीं कोई इज्जत ईश्वर के लिए ना हो। बहुत लोग नास्तिक होते हैं लेकिन सही राह पर चलते हैं, सही लोगों की मदद करते हैं, दिखावा नहीं करते, मंदिर नहीं जाते, घंटों घंटों पूजा नहीं करते, ओके फाइन, लेकिन उनके नेक कर्म ही ईश्वर की पूजा है। वही उनका टेस्टिंग टाइम होता है, क्योंकि वो अपना बहुमूल्य समय किसी की मदद बिना स्वार्थ से कर रहे हैं। इसलिए ऐसे लोग भी Kalki Avatar के द्वारा चुन लिए जाएंगे और बाकी जो उनके डिवोटीज रहेंगे उनकी भक्ति की और उनकी आस्था की परीक्षा Kalki Avatar के द्वारा समय-समय पर ली जाएगी। तो रहिए आप भी सावधान, डगमगाइए मत, क्योंकि ये कलयुग है, बहुत कठिन परीक्षा है Kalki Avatar के द्वारा, ईश्वर के द्वारा। कोशिश कीजिए कि उसमें आप पास हो जाएं। Thank you very much for watching my video.